ओम शांति। 15 जुलाई 2022 की साकार मुरली से Homework. Aaj ki Murli se हम लक्ष्य लेंगे, मुझे सपूत बच्चा बनना है। इसके लिए रिफ्लेक्शन करेंगे, सपूत बच्चे की विशेषताएं मेरे जीवन में कहाँ तक आई है। सपूत बच्चा कर्मयोगी होगा, रूहानी यात्री होगा, नष्टो मोहा हो, नष्टो मोहा होगा, बेहद का वैरागी होगा और मास्टर नॉलेजफुल होगा। इसके लिए पुरुषार्थ करेंगे। कर्म योगी बन, सारा दिन कर्म करने हैं, चाहे लौकिक कर्म है चाहे अलौकिक कर्म है। कर्म के साथ याद का बैलेंस रखना है, अर्थात मन बुद्धि की एकाग्रता हो, एक बाप ही बुद्धि में हो। जब कर्म करते हैं, योग भी होता है, तो हर कर्म श्रीमत प्रमाण होता है, तो बाबा की मदद भी मिलती है। दूसरा है कर्म योगी के साथ साथ याद रूहानी यात्री बनना है। बाबा की याद रहे तो बाबा की याद तभी रह सकती है अगर सारा दिन कर्म करते समय हम याद रखेंगे। कोई भी वेस्ट टॉक जिसको बोलते हैं झरमुई झगमुई नहीं करनी है। जब भी समय मिले तो बाबा की याद में बैठ जाना है। और दूसरा याद करने के लिए बाबा ने कहा, बाबा को याद करना ही सच्ची सगाई है, अर्थात एक बेहद के बाप के साथ तुम्हारी सगाई हुई है। तो बाबा को साजन के संबंध से याद करेंगे तो इस लगन की अग्नि से आत्मा के विकर्म भस्म होते जाएंगे। आज बाबा सत बाप, सत टीचर, सत गुरु और भी संबंध आए हैं, लेकिन आज विशेष साजन के संबंध से याद करेंगे। तो ये याद तभी टिकेगी अगर हम देही अभिमानी बने होंगे, अर्थात देह अभिमान से मुक्त होंगे। तो बाबा ने कहा देह अभिमान रूपी डाकुओं से बचना है। ये देह अभिमान के कारण ही काम विकार होता है, जो कि आदि मध्य अंत दुख देता है। तो जितना हम देह अभिमान से मुक्त होंगे उतना हम बाबा की याद में रह सकते हैं। तो बाबा ने कहा कि उसको बाबा की याद करने के लिए बाबा की महिमा को भी याद करें। चलते फिरते कर्म करते समय बाबा जो है हमें सचखंड का मालिक बनाते हैं। बाबा हमें सिखाते हैं सच बोलना है, सच चलना है। बाबा हमें मुक्ति, जीवन मुक्ति देते हैं। होने वाली प्राप्तियों को स्मृति में रखते हैं तो भी बाबा की याद रहती है। यही सच्ची यात्रा है और इसे ही तीर्थ यात्रा भी बोलते हैं, क्योंकि हम घर को याद करते हैं और राजधानी को भी याद करते हैं। तो इसी तरह सारा दिन स्मृति स्वरूप बन करके रहेंगे।
तो इसके साथ जो सपूत बच्चा होगा बेहद का वैरागी होगा। ये पुरानी दुनिया में जो कुछ भी है वो सब कुछ मिट्टी में मिल जाना है, ये स्मृति सारा दिन रहेगी तो पुरानी दुनिया से वैराग स्वतः ही आ जाएगा। नष्टो मोहा होगा तो बाबा ने कहा तुम्हें मित्र संबंधियों से मोह को हटाना है, एक बाप के साथ मोह रखना है। जब एक बाप के साथ मोह होगा, लव होगा, तो देह के देहधारियों से अपने आप ही मोह मिटता जाएगा। और जो सपूत बच्चा होगा नॉलेजफुल भी होगा। तो बाबा ने कहा तुम्हें बाप समान मास्टर नॉलेजफुल बनना है, अपनी बुद्धि को नॉलेज से फुल रखना है, कि स्वदर्शन चक्कर अंदर फिराते रहना है कि हम देवता थे फिर क्षत्रिय बने, अभी फिर हमारी चढ़ती कला है, हम फिर से देवता बन रहे हैं। इस तरह स्मृति रहेगी, स्वदर्शन चक्र फिरता रहेगा तो बाबा की याद भी रहेगी। तो ऐसे बच्चे सर्विसेबल भी होते हैं कि सर्विस करना है, अंधों की लाठी बनना है, पतित आत्माओं को पावन बनने का रास्ता बताना है। जो सुख हमने लिया है वो सुख आप भी लो। इस तरह सर्विस करके दूसरी आत्माओं को भी वर्षे का अधिकारी अर्थात विश्व का मालिक बनाने की सेवा करने वाले ही सपूत बच्चे कहलाते हैं। तो ये विशेषताएं आज सारा दिन अपने अंदर चेक करते रहना है। ओम शांति।